Good morning children! Welcome to your rhyme class. Today's rhyme is September. Dear children, इस rhyme में हम जानेंगे कि हमारा कौन सा मन कितने दिन का होता है? आपने कभी कलेंडर देखा है? आप जलूर से कलेंडर देखना और यह जानने की कोशिश करना कि कौन सा मन कितने दिन का होता है? मतलब कोई कोई 30 days का होगा कोई 31 days का होगा और कोई 28 days का होगा और कभी कभी कोई महीना 29 days का हो जाता है और क्यों होता है आप इस राइन में जारेंगे तो शुरू करें 30 days had September 30 days had September April June and November April June and November February has 28 alone February has 28 alone all the list have 31 all the list have 31 that is the time when February days are 29 तो देखा बच्चो जद चार साल के बार एक साल लिपियर का होता है मतलब हर चौथा साल लिपियर का होता है तब हमारे February month का देख 29 days का हो जाता है और इसके पहले हमें सावा 28 days का होता है आईए इसे तिन से रिपिश करते हैं 30 days has September, April, June and November February has 28 alone All the rest have 31 except in the year that is the time when family live days are 29 देखें च्रीचान, देखें आप यसे अच्छी से लर्न करेंगे और एक छोटा विडियो ना कर मैं पर्सेंट करेंगे Thank you, have a nice day